Hi everyone, welcome back to my channel. मैं हूं शिवानी, ले आई हूं आप लोगों के लिए एक और comment charcha की वीडियो। ये मेरी एक ऐसी सीरीज़ है जिसमें मैं आप लोगों के भेजे गए जो कमेंट्स होते हैं, उसमें जो क्वेश्चंस होते हैं, उनको पिक करके उस पर आपको रिप्लाई देती हूँ। आज भी मैंने कुछ क्वेश्चंस यहाँ पे पिक किए हुए हैं जो कि पिछली वीडियो से comment charcha की मैंने उठाए हैं। अगर आप भी मुझसे कुछ जानना चाहते हैं तो इस वीडियो के नीचे जो कॉमेंट सेक्शन है ना, वहाँ जाके आप अपने मुझे क्वेश्चन भेज देना और मैं नेक्स्ट जो वीडियो आएगी comment charcha की उसमें आपको उसका रिप्लाई दे दूँगी। और मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो आप एक लाइक कर दिया करो और मेरे चैनल पे बने रहने के लिए सब्सक्राइब भी कर लेना। आइए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है मेरे पास, मैडम क्या नसबंदी के बाद भी सेक्स कर सकते हैं? जी हाँ, बिल्कुल कर सकते हैं। क्या फीमेल पार्टनर प्रेग्नेंट हो सकती है मेल पार्टनर की वजह से? नहीं, इसीलिए तो नसबंदी होती है कि प्रेगनेंसी ना हो। नेक्स्ट है, क्या स्पर्म डिस्चार्ज होता है मेल से? जी नहीं, स्पर्म डिस्चार्ज नहीं होता है और इसीलिए नसबंदी कराई जाती है कि आपको प्रेगनेंसी का कोई डर भी ना हो और आप इजीली सेक्स को एंजॉय कर पाओ। नेक्स्ट है, कितने परसेंटेज चांसेस हैं फीमेल पार्टनर के प्रेगनेंसी के? ऑलमोस्ट ज़ीरो परसेंट चांसेस हैं। ये सबसे ज़्यादा सेफ मेथड होता है नसबंदी का, फीमेल का भी और मेल का भी, कि जब आपका फैमिली प्लानिंग पूरी हो जाए, जब आपको ऐसा लगे कि अब आपको बच्चे नहीं चाहिए, तो या तो फीमेल या मेल दोनों में से कोई भी नसबंदी करा सकता है। जो फीमेल की नसबंदी होती है वो थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड प्रोसीजर है और ऑलरेडी फीमेल जो हैं वो इतना ज़्यादा मतलब बेयर करती हैं, जैसे कि किसी के दो बच्चे हैं, तीन बच्चे हैं, तो वो उस प्रोसेस से गुजरती हैं बच्चा पैदा करने वाले के, और अगर ये वाली चीज़ भी, ये प्रोसीजर भी फीमेल कराएं तो बहुत ज़्यादा बर्डन हो जाएगा। तो इसीलिए मेल्स को ये सलाह दी जाती है कि आप नसबंदी कराइए, कि आप भी तो एक प्रोसीजर करा लीजिए और इससे आपका कोई भी नुकसान नहीं होगा, कहीं भी आपके सेक्स के अर्जेस में या सेक्स परफॉर्म करने में कहीं भी कोई असर नहीं आता है और बहुत ही माइनर सा छोटा सा प्रोसीजर है, इसमें कोई ऐसा कोई बहुत बड़ा डरने की ज़रूरत नहीं होती है। तो डेफिनेटली अगर ये चॉइस है आपके पास कि मेल और फीमेल दोनों में से कोई एक करा सकता है, तो मैं आपको पर्सनली बोलना चाहूँगी, देखिए आपकी फ़ीमेल पार्टनर ने बहुत कुछ बेयर किया है, तो थोड़ा सा उनकी बॉडी को रेस्ट दे के एक मेल को ये थोड़ा सा इनिशिएट लेना चाहिए कि उन्हें करानी चाहिए। नेक्स्ट कमेंट पे आते हैं। मेरे दो क्वेश्चन हैं। पहला है difference between cuckolding versus open marriage. Open marriage के बारे में तो रिसेंटली मैंने वीडियो बनाई थी, आप मेरे चैनल पे भी जाके देख सकते हैं, मैं यहाँ पे लिंक भी दे दूँगी। और यहाँ पे छोटा सा मैं अगर पार्ट बताऊँ तो ओपन मैरिज में हस्बैंड वाइफ एक दूसरे को uh, खुला दे देते हैं छूट कि हम डिवोर्स नहीं लेंगे, लेकिन आप मुझसे बंधे हुए नहीं हो, आप चाहें तो कहीं बाहर अपना पार्टनर बना सकते हो, मतलब अपनी ज़िंदगी अपने हिसाब से जी सकते हो, आप मेरी तरफ से एकदम फ्री हो। तो ये होती है ओपन मैरिज। जहाँ दूसरे चीज़ की बात करिए आपने ककोल्डिंग, तो आई थिंक ये वही होता है कि अपने पार्टनर को किसी और के साथ देखना या थ्रीसम करना टाइप्स। और जहाँ तक ये चीज़ सुनने में बहुत किसी लोगों को मज़ा आता होगा कि ओ ऐसा करना, लेकिन मुझे ऐसा लगता है बहुत ही सुपरफिशियल चीज़ है। रियलिटी की अगर बात करें तो ऐसा मुझे नहीं लगता कि बहुत सारे कपल ऐसा करते होंगे। ये ज़्यादातर पॉर्न वगैरह देख के इस तरीके का इरोटिक कुछ पढ़ के, देख के, सुन के ये चीज़ें आ जाती हैं मन में, लेकिन अगर एक्चुअल प्रैक्टिकल लाइफ की बात की जाए तो ककोल्डिंग इज़ अ मतलब ऐसी चीज़ की बहुत कोई कम अगर करते भी होंगे, कम लोग करते होंगे। वहीं ओपन मैरिज एक ऐसी चीज़ है जो कि बहुत कॉमन है लोगों में। जैसे बहुत सारे बॉलीवुड कपल आपको मिल जाएंगे बोलते हुए कि हम ओपन मैरिज में हैं, जैसे मलाइका अरोरा अपने हस्बैंड के साथ ओपन मैरिज में थी काफ़ी टाइम तक डिवोर्स से पहले, सुहेल खान अगेन उनके भाई हैं सलमान के, वो भी ओपन मैरिज में थे। तो बहुत सारे कपल ये एक्सेप्ट भी करते हैं कि हम डिवोर्स नहीं कर रहे हैं लेकिन हम ओपन मैरिज में हैं, और कहीं ना कहीं डिवोर्स का प्रोसीजर चल रहा होता है या वो सोच रहे होते हैं, अभी श्योर नहीं होते हैं, या बच्चों की वजह से अभी अलग नहीं होना चाहते हैं, बच्चों को एज अ family ही वो ट्रीट करना चाहते हैं। मैंने बताया है ओपन मैरिज की वीडियो में, आप देख लेना डिटेल में। तो ओपन मैरिज कॉन्सेप्ट जहाँ तक कि एक प्रैक्टिकल सोल्यूशन है कपल्स के बीच में, वहीं कोकोल्डिंग बहुत ज़्यादा मुझे ऐसा लगता है एक सुपरफिशियल चीज़ है और हर कोई रेडी भी नहीं होगा अपने पार्टनर को शेयर करने के लिए, और इस तरीके की फैंटेसी एक फैंटेसी है मुझे ऐसा लगता है। वहीं एक ओपन मैरिज जो है एक ये सोल्यूशन है, एक प्रैक्टिकल सोल्यूशन है कपल्स में जिनके बीच में नहीं बन रही है लेकिन वो डिवोर्स प्रोसीजर के थ्रू नहीं जाना चाहते हैं उनके लिए। सेकंड क्वेश्चन है, how to react if wife found cheating, what and when to react, sudden और आफ्टर she comes to home. घर में भी तो चीटिंग करते पकड़ सकते हैं <laughs> मतलब ठीक है, लेकिन आपका जो क्वेश्चन है मुझे समझ में आ गया कि एकदम से रिएक्ट करना है या थोड़ा सोचना है। तो देखिए, sudden reaction is a sudden reaction. अब वो ऐसे सोच के नहीं होता कि आपने सोचा कि मुझे एकदम से रिएक्ट करना है या बाद में रिएक्ट करना है या आराम से बैठ के बात करनी है, ये आप प्लान कर ही नहीं सकते। आपकी लाइफ में कुछ इतना बड़ा चीज़ हो जाए कि आपका पार्टनर आप पे चीट कर रहा है, आप एक शौक में चले जाओगे। अब वो शौक के बेस पे आप किस तरीके से रिएक्ट करोगे वो कोई कैसे बता सकता है। वो हर इंसान का एक शायद डिफरेंट एक तरीका होगा उससे डील करने का। एक तो सडन रिएक्शन ये आ सकता है कि आप चिल्लाने लगो, लड़ने लगो, और तमाशा क्रिएट करो, ड्रामा क्रिएट करो, या रोने लगो, या चुप हो जाओ, एक अपने शेल में चले जाओ, आपको मतलब समझ ही ना आए कि ये हुआ क्या, क्यों हुआ, प्रोसेस ही ना कर पाओ, एक बार को आपको बिलीव ही ना हो कि ये क्या हो रहा है। तो आप प्लान नहीं कर सकते इसको कैसे रिएक्ट करना है। Sudden is a sudden, sudden reaction mean sudden reaction ही होगा वो, उसमें कभी भी आप इसे सोच नहीं सकते कैसे रिएक्ट करना है। अच्छा, नेक्स्ट कमेंट पे आते हैं। मैम, क्या इंटरकास्ट मैरिज में किड्स होने पर कोई इफ़ेक्ट होता है? नहीं, ऐसा कोई इफ़ेक्ट नहीं होता है किड्स पे, बल्कि अगर बहुत ही क्लोज डीएनए में शादी होती है, जैसे कि इंसेस्ट रिलेशन बहुत लोगों के होते हैं अपनी family में या कजिन्स वगैरह में, जैसे अगर शादी हो गई तो उसमें चांसेस होते हैं बल्कि बच्चों के डिफॉर्म मतलब पैदा होने के या कोई डीएनए इशू होने के। तो जितना ज़्यादा डीएनए अलग होगा उतना ही ज़्यादा मतलब बच्चों में इस तरीके की प्रॉब्लम, डीएनए प्रॉब्लम्स वगैरह नहीं होंगी। और इंटरकास्ट मैरिज तो और भी बहुत ज़्यादा मतलब बहुत ज़्यादा एकदम दूर के होंगे, तो ऐसा कुछ अफेक्ट नहीं होता। बाकी मेरी इस पर एक वीडियो है ब्लड ग्रुप के बारे में भी, ब्लड ग्रुप आपको ज़रूर चेक करना चाहिए हस्बैंड वाइफ को शादी करने से पहले। वो वाली मेरी वीडियो आप देखिएगा, मैं उसका लिंक आपको यहाँ कहीं आई बटन पर दे दूँगी कि ब्लड ग्रुप ज़रूर चेक करना चाहिए हस्बैंड वाइफ का क्या है। एक कुछ पर्टिकुलर सिचुएशन होती है जिसका असर पड़ता है बच्चे के ऊपर, तो उस वीडियो को आप देखेंगे तो सारी चीज़ समझ में आ जाएगी। नेक्स्ट कमेंट पे आते हैं। मैडम सेक्स कौन सी पोजीशन करने से प्रेग्नेंट का बेस्ट चांस रहता है? प्रेगनेंसी के लिए अगर आप ट्राई कर रहे हैं, वैसे तो देखो हर किसी पोजीशन में प्रेगनेंसी होना पॉसिबल है, लेकिन अगर फीमेल लाई डाउन रहेगी, लेटी रहेगी, ऐसी पोजीशंस जो भी होती हैं जैसे कि मिशनरी पोजीशन है या जो भी पोजीशन है जिसमें फीमेल लेटी रहती है, तो उसमें थोड़े चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं स्पर्म का इजीली अंदर पहुंचने के। वहीं अगर फीमेल जो है वो बैठी हुई है उस पोजीशन में हो सकता है ग्रेविटी की वजह से स्पर्म जो है वो इतना जल्दी ना पहुंच पाए, स्पर्म की अगर स्पीड कम है तो वो ना पहुंच पाए, ईजिली डिस्चार्ज के साथ स्पर्म जो है वो बाहर आ जाए। तो इसीलिए ये कोशिश करनी चाहिए अगर आप प्रेगनेंसी के लिए ट्राई कर रहे हो तो आप फीमेल जो है वो लेटी रहे, वो ज़्यादा बेटर है। और बल्कि डिस्चार्ज के बाद भी थोड़ी देर दो चार पाँच मिनट तक अगर लेटी रहेंगी तो ज़्यादा सही माना जाता है। हाय सिस्टर, शादी में एक मंथ से भी ज़्यादा है मगर फर्स्ट नाइट का डर रहता है, पहली बार कोई टच हग एंड किस करेगा, क्या ऐसा डर होना नॉर्मल है? बिल्कुल नॉर्मल है। एंड पहली बार तो हर काम से डर लगता है। आप फर्स्ट इंटरव्यू के लिए जा रहे हो, जॉब के लिए जा रहे हो, जॉब का पहला दिन हो, कोई भी काम आप फर्स्ट टाइम करते हो तो थोड़ा सा तो डर मन में रहता ही है। और ये तो फिर लोगों ने इतना हवा बना दिया है शादी का और फर्स्ट नाइट का, तो ये सब डर ऑफ कोर्स रहेगा ही एंड दैट्स कंप्लीटली नॉर्मल। बस इसमें आप यही कर सकते हो कि थोड़ा सा एक्साइटेड रहो, थोड़ी नॉलेज लो चीज़ों के बारे में, नॉलेज वगैरह आपके पास होगी तो आप थोड़े से कम डरोगे, क्योंकि अननोन क्या होने वाला है उसका डर ज़्यादा होता है और क्या होने वाला है आपको पता होगा पहले से, तो थोड़ा डर कम हो जाएगा। एक्साइटमेंट लाओ अपने अंदर, अपने पार्टनर के साथ जितना ज़्यादा हो सके कम्युनिकेशन बिल्डअप करने की कोशिश कीजिए, एक अच्छा बॉन्ड बनाने पर ध्यान दीजिए, तो ईजिली आप थोड़े से कंफर्टेबल रहोगे अपने पार्टनर के साथ में। नेक्स्ट कमेंट पे आते हैं। Please ma'am, I am 41 years virgin, just living alone and masturbation is safe. Masturbation देखिए नॉर्मली अगर आप कभी कभार करते हैं अपनी अर्जेस को सेटिस्फाई करने के लिए तो वो सेफ ही है। मैस्टरबेशन सिर्फ और सिर्फ तब ठीक नहीं रहता जब आपको उसकी हैबिट लग जाती है, एडिक्शन हो जाता है और कहीं ना कहीं आपका माइंड और आपके अंदर से ऐसा लगता रहता है कि आपको बस करना है। अब ये एडिक्शन सिर्फ मैस्टरबेशन की नहीं होती, एडिक्शन और किसी भी चीज़ की हो, चाहे वो स्मोक करने की हो, ड्रिंक करने की हो, कोई और नशे की लत हो, मोबाइल चलाने की लोगों को सोशल मीडिया की लत आजकल इतनी हो रही है। इसके अलावा कोई भी लत हो, सेक्स करने तक की लत लग लोगों को लग जाती है। तो एडिक्शन किसी भी चीज़ का आपके लिए हार्मफुल होता है। फिर क्या होता है ना कि वो एडिक्शन के बेस पे आप अपनी लाइफ जीते हो, वो कहीं ना कहीं आपको ड्राइव करता है, कहीं ना कहीं आपका ध्यान अपने काम में नहीं लगेगा, family में नहीं लगेगा, अपने ऊपर नहीं लगेगा, बस वही सारा दिमाग लगता रहता है और आप अपनी लाइफ में ग्रोथ नहीं कर पाते हो। फिज़िकली भी कहीं ना कहीं आप अपने आप को हार्म कर रहे हो, क्योंकि ओवर करना किसी भी चीज़ को कहीं से भी सही नहीं है। ओवर आप ईटिंग ही कर लोगे बहुत ज़्यादा, उससे भी आपको नुकसान है। बहुत ज़्यादा ओवर भर भर के आप पानी ही पी लोगे ना, वो भी आपको नुकसान करेगा। तो ओवर किसी भी चीज़ को करना बहुत ज़्यादा ख़तरनाक होता ही है वैसे भी, चाहे वो कोई भी चीज़ हो। तो हमेशा हमें एक अपने लिमिट में, दायरे में रहना चाहिए। हमारा जो टाइम है, लाइक फॉर एग्जांपल 24 घंटे हैं अगर हमारे पास, तो हमें हर चीज़ में अपनी लाइफ के एस्पेक्ट में देना चाहिए वो, अपने काम में, अपनी family को, अपने आप को एक पर्सनल मी टाइम भी होना चाहिए, एक अपना जो एक रूटीन के काम होते हैं, एक ज़रूरी नेसेसरी काम होते हैं, अपने हाइजीन, क्लीनिंग वगैरह, उसमें एक टाइम देना चाहिए। तो हर चीज़ का एक टाइम होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि एक बहुत बड़ा मेजर आपका जो टाइम है वो आपका कोई एडिक्शन ले रहा है, दैट इज़ रॉन्ग. तो आई थिंक मैं आपको ये चीज़ समझा पाई हूँ कि देखिए मैस्टरबेशन में कोई ख़राबी नहीं है, दैट्स कम्प्लीटली फाइन, बस उसका एडिक्शन आपको नहीं करना है, बार बार लगातार रिपीटेडली उसी चीज़ को नहीं करते रहना है। एक कंट्रोल आपके अंदर होना चाहिए। जब आपको बहुत ज़्यादा अर्जेस आती हैं, जो कि अगर नॉर्मली देखा जाए तो फॉर एग्जांपल हफ्ते में आपने कभी एक बार कर लिया, दो बार कर लिया, तीन बार मैक्सिमम कर लिया, that is I think normal. लेकिन कोई भी कोई भी डॉक्टर, कोई भी इंसान आपको नहीं बता सकता आपके लिए क्या टाइम ठीक है। ये सिर्फ और सिर्फ आप ही अपने आप को जज कर सकते हो कि क्या मैं ओवर कर रहा हूँ, क्या या मैं ठीक कर रहा हूँ। वो आप ऐसे ही जज कर सकते हो कि वो एडिक्शन कितना आपको अपनी तरफ खींच रहा है। क्या आप अपना काम छोड़ छोड़ के इसी बारे में सोचते रहते हो? क्या आपको बार बार ये लगता रहता है कि मैं जाऊं और बस ये कर लूं? प्राइवेट कहीं जगह ढूंढते हो आप, या हमेशा सोने से पहले आपको करना ही करना है, आपको नींद नहीं आती है। जब आपकी बॉडी किसी चीज़ के ऊपर इतना ज़्यादा डिपेंडेंट हो जाए कि वो वर्क नहीं कर पा रही है, आपको उसके बिना नींद नहीं आ रही है, आपको उसके बिना अ, अपनी सुबह नहीं हो रही है, तो बहुत सारे लोगों को एडिक्शन इसी तरीके से पकड़ लेता है। जैसे कि बहुत सारे लोगों का मैंने सुना है कि जो लोग रेगुलर स्मोक करते हैं उनको सुबह पॉटी नहीं आती स्मोक करे बिना। मतलब तो ये एडिक्शन ही है ना कि उसने इतना कंट्रोल कर लिया आपकी बॉडी के ऊपर कि जो चीज़ नेचुरली आपकी बॉडी में होनी चाहिए आपकी बॉडी वो परफॉर्म नहीं कर पा रही है उसके बिना, तो कहीं ना कहीं उस एडिक्शन ने आपको पकड़ रखा है। तो यही कुछ साइंस होते हैं छोटे-छोटे कि अगर आपका कंट्रोल अपनी बॉडी पे नहीं रह रहा है और कोई एडिक्शन आपकी बॉडी को कंट्रोल कर रहा है किसी तरीके से, आपके माइंड को कंट्रोल किया हुआ है कि नहीं आपको ऐसे नहीं, बार-बार आपका ध्यान डिस्ट्रैक्ट कर रहा है, या कोई ऐसा काम जैसे कि सोना, सुबह उठना, ये पॉटी वगैरह जाना, ये नॉर्मल नेचुरल काम भी आपकी बॉडी नहीं कर पा रही है, तो मतलब आप एडिक्शन के अंदर हैं। आइए हम नेक्स्ट कमेंट पे चलते हैं। बॉय के लिए सेक्सी कपड़े कौन-कौन से होते हैं, इस पे वीडियो बनाइए। बॉयज़ के लिए सेक्सी कपड़े कौन से होते हैं, आई हैव नो आइडिया। मतलब लड़कियों के लिए कौन से होते हैं मुझे तो नहीं पता। क्या जो उनके कर्व्स को एनहेंस करें या उनकी बॉडी को अच्छे से दिखाएं, आई डोंट नो। ऐसे ही बॉयज़ का भी आई थिंक यही है कि जो उनकी बॉडी को ज़्यादा फ्लैटरिंग लुक दें, जिसमें वो अच्छे दिखें, स्मार्ट दिखें। हर किसी का अलग-अलग हो सकता है। ये आपको तो या तो कोई आपका कोई पार्टनर है, फीमेल पार्टनर है, वो बता सकती है, या नहीं तो आप खुद जज कर सकते हो। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे एग्जांपल के तौर पे आपको बता देती हूँ। मेरे हस्बैंड मुझे सबसे ज़्यादा स्मार्ट एंड हैंडसम तब लगते हैं जब वो फॉर्मल्स पहनते हैं, और मैं उन्हें बहुत बार कॉम्प्लीमेंट देती हूँ कि आप जब ऑफिस जाते हो यू लुक द बेस्ट. और वही टाइम होता है कि जब आप मुझसे दूर होते हो तो मुझे बहुत जेलस फील होता है। सो, ऐसे ही हर किसी का अलग होता है। कोई हो सकता है डेनिम्स में, जीन्स में बहुत अच्छा लगता हो, कोई हो सकता है शर्टलेस, जिसने ऊपर की अच्छी बॉडी बना रखी हो वो शर्टलेस अच्छा लगता हो, किसी ने ओवरऑल अपनी बॉडी अच्छी बना रखी हो, वो होते हैं ना बॉडी बिल्डर वाले, वो ऐसे ऐसे पोज देते हैं, वो तब अच्छे लगते हो। तो आई थिंक हर किसी का बॉडी डिफरेंट है और उसके पर्टिकुलर बॉडी टाइप पे क्या चीज़ बेटर लगती है। अब या तो कोई वो आपका फीमेल पार्टनर या फीमेल फ्रेंड या कोई आपका जो भी फीमेल है वो बता सकता है कि ये इसमें आप बेस्ट लग रहे हो, या नहीं तो आपको खुद जज करना है। दूसरा लड़का कभी नहीं बता सकता। नहीं, देखो अगर <laughs> आपको ये चीज़ जाननी है तो कोई फीमेल फ्रेंड या कोई फीमेल आपके परिवार की वही बता सकती है ये वाली चीज़, नहीं तो आप खुद अपने आप को जज कर सकते हो, अपने बेस पे तैयार हो यार। दूसरों के नज़रिए से क्या तैयार होना है कि मतलब आप कपड़े भी आप अपनी मर्जी से नहीं पहनोगे, क्या दूसरों के हिसाब से पहनोगे? क्या दूसरे ने कहा कि इसमें तुम अच्छे लग रहे हो तो वही पहनोगे? हाँ, अगर आपकी पार्टनर बोलती है जिससे आप प्यार करते हो, जो आपके लिए मैटर करती है, आपकी गर्लफ्रेंड या आपकी वाइफ, दैट्स अ डिफरेंट थिंग। पर मुझे ऐसा लगता है कि नॉर्मली उससे पहले कि जब आपकी गर्लफ्रेंड नहीं है, वाइफ नहीं है, अभी शादी नहीं हुई है, तब इतना ज़्यादा नहीं सोचना चाहिए, तब अपने हिसाब से ड्रेसअप करना चाहिए। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, जिस चीज़ में आप सबसे ज़्यादा कंफर्टेबल होते हो उसमें आप बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंट दिखते हो, और कॉन्फिडेंस सबसे ज़्यादा सेक्सी लगता है। मुझे ऐसा लगता है कि अगर आप अपने आप में कॉन्फिडेंस लाते हो, कॉन्फिडेंटली बात करते हो, कॉन्फिडेंटली प्रेजेंट करते हो खुद को, that is most sexy thing. Next comment पे आते हैं। मैम कितना दिन के बाद सेक्सी करने से प्रेग्नेंट नहीं होता है? आई थिंक आप कहना चाहते हो कितने दिन बाद सेक्स करने से प्रेग्नेंट नहीं होता। इसका भी कोई लॉजिक नहीं बना, मतलब मुझे तो समझ ही नहीं आया। कभी-कभी ऐसे क्वेश्चन आ जाते हैं, लेकिन मैं पिक इसीलिए ही करती हूँ कि एक बार आप पढ़ के अपने क्वेश्चन को देख लिया करो, आपने क्या लिखा है, कितने दिन बात करने से मतलब क्या।
पूरा ढंग से पूछो तो मुझसे बात। देखिए कभी भी करोगे आप, कभी भी प्रेगनेंसी हो सकती है, कभी भी कर लो। मतलब सेफ डेज वगैरह के बारे में अगर आप पूछ रहे हो, वैसे सेफ डेज पे मेरी वीडियो है, वो वीडियो आप देख लेना कि कौन से दिन सेफ होते हैं, और उसमें मैंने अच्छे से एक्सप्लेन किया है कि देखो बहुत ही कम चांसेस होते हैं, बहुत ही कम लोगों के लिए सेफ डेज वाला वर्क करता है, लेकिन मोस्टली केसेस में आप कभी भी ऐसा बिल्कुल श्योर नहीं हो सकते हो कि भाई प्रेगनेंसी नहीं होगी इन दिनों में। बल्कि अगर आप कॉन्डोम्स वगैरह भी यूज़ करते हो, प्रॉपर प्रोटेक्शन, उसमें भी कोई गारंटी नहीं होती है कि आप बिल्कुल सेफ रहोगे ही रहोगे। कितनी बार कॉन्डोम्स फट जाते हैं, स्लिप हो जाते हैं, तो वहाँ पे भी हंड्रेड परसेंट चांस नहीं होते हैं। थोड़ा मतलब रहता है कि थोड़ा दिक्कत हो जाए, प्रॉब्लम हो जाए। तो देखिए अगर आप प्रेगनेंसी नहीं चाहते हैं तो प्रोटेक्शन यूज़ करें, कुछ तो चांसेस रहेंगे। ये सेफ डेज वगैरह के चक्कर में इतना मत पड़ा करो। फिर भी आप जानना चाहते हो मेरी सेफ डेज वाली वीडियो देख लेना, मैं यहाँ पे आई बटन पे लिंक दे दूँगी। तो यही थे सारे क्वेश्चंस जो मैंने आज के लिए पिक करे थे। आई होप आपको मेरे रिप्लाईज अच्छे लगे हों। अच्छी लगी हो ये वीडियो तो लाइक कर देना, शेयर करना और मेरे चैनल पे बने रहने के लिए सब्सक्राइब करना और भी ऐसे कमेंट करते रहा करो। मुझे अच्छा लगता है डिफरेंट डिफरेंट टाइप के क्वेश्चंस का रिप्लाई करना। और अगर मैंने किसी के क्वेश्चन पिक नहीं किया है, जेन्युइनली अच्छा क्वेश्चन था, प्लीज़ रिपीट करके पूछ लेना इस वीडियो में, मैं अगली वीडियो में रिप्लाई दे दूँगी comment charcha वाली। ठीक है, अभी मैं चलती हूँ, बाय, टेक केयर।